हे गाइस, तो दोस्तों आज बात करने वाला हूं मैं TCS on sales of goods. हाँ जी दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं 1 October 2020 से TCS on sales of goods applicable हो गया है, जहां पे आपको जो भी आप रिसीट्स करेंगे सेल के कंसीडरेशन के रिस्पेक्ट में, तब आपको TCS काटना होगा section 206C 1H के अंदर। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं आज आपको बताऊंगा, इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। सो दोस्तों चल रहा है यहाँ पे दशहरा सेल ऑफर 2020, जहाँ पे आपको 30% तक का डिस्काउंट मिल जाता है सभी पेन ड्राइव और ऑनलाइन कोर्सेज पे। तो दोस्तों आप इन सभी कोर्सेज की तैयारी घर बैठे ही कर सकते हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे कॉल कीजिए या फिर इस वेबसाइट पे विजिट कीजिए। वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों मैं इसके आपको 17 इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ। सबसे पहले नंबर 1, यह आपको ध्यान रखना है कि TCS on sales of goods कब से applicable है। तो ये जो applicable है 1 October 2020 से applicable है, वो भी रिसीट्स बेसिस है, ना कि सेल बेसिस पे। ठीक है दोस्तों, जितना अमाउंट आप सेल के कंसिडरेशन के रिस्पेक्ट में, ठीक है, सेल ऑफ गुड्स के कंसिडरेशन के रिस्पेक्ट में रिसीव करेंगे, उसी बेसिस के हिसाब से आपको TCS कलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, TCS की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो कलेक्ट करने की बनती है वो कब बनती है? अगर यहाँ पे जो turnover है एक्सीड हो जाती है 10 करोड़ रुपीस से। यहाँ पे वैसे बात करें तो प्रीवियस ईयर दिया गया है, income tax में प्रीवियस ईयर होता है और अकाउंटिंग के अंदर financial year होता है। दैट मीन्स अगर आपकी turnover किसी financial year के अंदर 10 करोड़ से एक्सीड हो जाती है, तब आपके ऊपर TCS की लायबिलिटी बन जाती है कलेक्ट करने की। अगर आप अमाउंट किसी बायर से रिसीव कर रहे हैं सेल्स ऑफ गुड्स के रिस्पेक्ट में, तो उस केस में अगर वो अमाउंट एक्सीड हो जाता है 50 लाख से, दैट मीन्स 50 लाख से ज़्यादा अगर एक्सीड हो जाता है अमाउंट, तो उस केस में यहाँ पे TCS कलेक्ट करना होगा। ठीक है दोस्तों, किस केस में कलेक्ट नहीं करना होगा TCS? Section 206C 1H के अंदर। कहाँ पे ये सेक्शन applicable नहीं होगा? यहाँ पे जब सेंट्रल गवर्नमेंट चाहेगी तो कुछ कंडीशंस या कुछ स्पेसिफाई एग्जाम्पशन लगा सकती है, उस उस कंडीशन के अंदर applicable नहीं होगा। ठीक है, चौथा कहाँ पे applicable नहीं होगा? अगर आप इंपोर्ट कर रहे हैं गुड्स इंडिया के अंदर या फिर एक्सपोर्ट कर रहे हैं गुड्स इंडिया से बाहर, तो उस केस में ये सेक्शन applicable नहीं होगा। और कहाँ applicable नहीं होगा? उन ट्रांजैक्शंस पे applicable नहीं होगा जब ट्रांजैक्शन TDS के किसी भी सेक्शन के अंदर कवर है। और कब applicable नहीं होगा? अगर गुड्स सेल किया जाता है और वो कवर है section 206C 1 के अंदर या section 206 1F के अंदर या section 206C 1G के अंदर, तो उस केस में यहाँ पे section 206C 1H applicable नहीं होगा। Section 206C 1H applicable कहाँ नहीं होगा? अगर कोई भी ट्रांजैक्शन सिक्योरिटीज के अंदर होती है या कमोडिटीज के अंदर होती है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज के द्वारा, ठीक है, या फिर क्लियरिंग या सेटल क्लियरिंग कॉर्पोरेशन के द्वारा, तो उस केस में यहाँ पे section 206C 1H applicable नहीं होगा।
उसके बाद बात करें section 206C 1H और कहाँ applicable नहीं होगा। देखो, अगर ट्रांजैक्शंस हो रही है इलेक्ट्रिसिटी की या रिन्यूअल की, एनर्जी सर्टिफिकेट की या एनर्जी सेविंग सर्टिफिकेट की, तो उस केस में applicable नहीं होगा। और कहाँ नहीं applicable होगा दोस्तों, नौवें पॉइंट में बात करते हैं। देखो, अगर पेमेंट गेटवे, देखो applicable होगा पेमेंट गेटवे पे, लेकिन अगर टीडीएस या TCS डिडक्ट कर लिया गया है ई कॉमर्स ऑपरेटर के द्वारा, तो उस केस में पेमेंट गेटवे पे applicable नहीं होगा। That means मान लीजिए क्या होता है, आजकल अभी आपने देखा होगा फ्लिपकार्ट के थ्रू या अमेजोन के थ्रू ऑनलाइन सेल करते हैं, तो उस केस में क्या होता है, फ्लिपकार्ट जो है, फ्लिपकार्ट पे जो भी सेलर अपना सामान सेल कर रहा है, जो भी गुड्स अपना सेल कर रहा है, तो वहाँ पे फ्लिपकार्ट TCS काट रही है, ठीक है। अगर वो पेमेंट गेटवे किसी थर्ड पार्टी से ले रही है तो पेमेंट गेटवे की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है इस केस में। तो यहाँ पे गवर्नमेंट करिए कि नहीं, दो बार TCS नहीं कटना है, केवल एक बार कटना है। अगर ई कॉमर्स ऑपरेटर ने TCS को काट लिया है या टीडीएस को काट लिया है तो उस केस में यहाँ पे TCS नहीं कटेगा। और कहाँ applicable नहीं होगा दोस्तों ये वाला सेक्शन, इंश्योरेंस एजेंट रिसिप्ट करता है, ठीक है, और वो टीडीएस उसका पहले से ही डिडक्ट कर लिया गया है सेक्शन 194O के अंदर, तो उस केस में applicable नहीं होगा, ठीक है। और कहाँ नहीं applicable होगा, अगर फ्यूल सप्लाई की जा रही है नॉन रेजिडेंट एयरलाइंस को इंडियन एयरपोर्ट्स पे, तो वहां पे ये TCS applicable नहीं होगा। अब हम बात कर लेते हैं TCS के रेट के बारे में। Sales of goods under section 206 1H के अंदर रेट क्या होगा। अगर पैन नंबर या आधार नंबर सामने वाला पर्सन that mean buyer अपना फर्निश करता है, तो उस केस में जो TCS का रेट होगा 0.075% के हिसाब से होगा, ठीक है दोस्तों। और ये तो रेट है 31 मार्च 2021 तक, 1 अप्रैल 2000 ये रेट हो जाएगा 0.1%। दूसरी तरफ हम बात करें, अगर वो अपना पैन नंबर या आधार नंबर फर्निश नहीं करता है तो उस केस में जो रेट होगा अप टू 31 मार्च 2021 तक जो रेट होगा वो 0.75% होगा, अगर वो पैन नंबर फर्निश नहीं करता है तो। उसके बाद बात करें 1 अप्रैल से ये रेट 1% हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, अगर हम बात करें रेट के बारे में तो अगर वो पैन या आधार फर्निश करे तो 0.075% हो गया 31 मार्च 2021 तक, और 1 अप्रैल के बाद ये रेट 1% हो जाएगा। अगर वो पैन या आधार फर्निश नहीं करता है तो यही रेट 0.75% हो जाता है 31 मार्च 2021 तक, और 1 अप्रैल से 1% हो जाता है। क्या यहाँ पे TCS tax invoice के ऊपर चार्ज किया जा सकता है gst act के अंदर? देखो, सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि TCS जो है वो कंसीडर, जो कंसीडरेबल अमाउंट बना है, जो उसने अमाउंट रिसीव किया है, रिसिप्ट बेसिस पे एंट्री करने की। तो सेलर को क्या होता है, यहाँ पे इनवॉइस के ऊपर केवल जो tax चार्ज है वही कवर करना चाहिए, उसके ऊपर TCS को चार्ज नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो TCS है वो रिसीट्स बेसिस है।
आप इसके लिए बाद में जितने भी पेमेंट रिसीव हुई है उसके ऊपर जितना आपका TCS डिडक्ट बना है आप उतने की कैलकुलेशन करके उसके हिसाब से आप सेपरेट इनवॉइस बना सकते हैं या फिर एक डेबिट नोट बना सकते हैं। डेबिट नोट रेज करके आप एक रिसिपेंट को भेज सकते हैं और वहाँ से आप TCS कलेक्ट करके उस लाइबिलिटी को पे कर सकते हैं। अगला हम बात करें क्या एडजस्टमेंट कर सकते हैं हम TCS के अंदर, अपनी जो सेल रिटर्न है या डिस्काउंट है या ट्रेड डिस्काउंट है या इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर, जीएसटी के अंदर क्या हम इसकी एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे साफ साफ अगर आपने सर्कुलर देख पढ़ा भी होगा, मैंने पुरानी वाली जो ये सर्कुलर है सर्कुलर नंबर सत्रह दो हज़ार बीस के ऊपर अपनी पुरानी वीडियोस बना दी है। अगर आपने मेरी पुरानी वाली वीडियो देखी है तो जिसके अंदर मैंने बताया कि सर्कुलर नंबर सत्रह ऑब्लिक ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर जो कि ट्वेंटी नाइन सितंबर दो ट्वेंटी ट्वेंटी को इशू हुआ था, जिसके अंदर गवर्नमेंट साफ साफ कह रही थी कि कोई भी आप एडजस्टमेंट नहीं कर सकते हैं सेल्स के रिस्पेक्ट में या सेल रिटर्न के रिस्पेक्ट में या इनडायरेक्ट टैक्स, चाहे आपका जीएसटी इंक्लूड क्यों ना हो, उसके रिस्पेक्ट में या डिस्काउंट के रिस्पेक्ट में आप कोई भी एडजस्टमेंट नहीं कर सकते TCS के लिए। ठीक है, यहाँ पे TCS की पेमेंट कब तक करनी होगी, जो मैं कलेक्ट करूँगा वो पेमेंट आपको सात तारीख तक करनी होगी, हर महीने की सात तारीख तक। जो महीना खत्म होगा उसके बाद वाले महीने में सात तारीख तक आपको TCS की पेमेंट करनी होगी। रिटर्न कैसे जाएगी, इसकी रिटर्न जो है क्वार्टरली जाएगी Form 27 EQ के अंदर विद इन 15 डेज के अंदर, end of the quarter. That means जैसे ही क्वार्टर खत्म होता है उस क्वार्टर के एंड के बाद 15 डेज के अंदर आपको यहाँ पे Form 27 EQ furnish करना होगा रिटर्न। जैसे कि अगर मैं बात करूं फॉर एग्जांपल के लिए, अगर ये अक्टूबर से लागू हो रहा है तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये क्वार्टर हो गया, ये थर्ड क्वार्टर हुआ था। थर्ड क्वार्टर में थर्ड क्वार्टर जैसे ही खत्म होगा आपको 15 दिन के अंदर, दैट मीन्स 15 जनवरी तक यहाँ पे Form 27 EQ furnish करना होगा जो क्वार्टरली रिटर्न है। यहाँ पे जो सर्टिफिकेट है कौन से फॉर्म के अंदर देना होगा, Form 27D के अंदर यहाँ पे TCS का सर्टिफिकेट देना होगा रिटर्न फाइल होने के विद इन 15 डेज के अंदर। ठीक है दोस्तों, दैट मीन्स जैसी रिटर्न फाइल होती है Form 27 EQ के अंदर, Form 27D में यहाँ पे TCS का सर्टिफिकेट देना होगा जितना जितना आपने TCS डिडक्ट किया है। तो ये था दोस्तों बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स TCS के लिए, TCS on sales of goods, जो मैं आपके सामने लेकर आया। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।